नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। लेकिन एक खुशखबरी है आप लोगों के लिए कि target with P S Parihar dot com जो वेबसाइट है इस चैनल की, उस वेबसाइट में अब आप लोगों के लिए बिल्कुल निःशुल्क पूरी तरीके से डेली का करंट अफेयर पीडीएफ फॉर्मेट में उपलब्ध करवा दिया गया है। बहुत सारी जो चीजें हैं वो अब आपको निःशुल्क मिलेंगी। मैं आपको दिखा देता हूं। ये target with P S Parihar जो वेबसाइट है और इस वेबसाइट में भारत की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के टेस्ट सीरीज तो ऑलरेडी उपलब्ध हैं ही हैं, पुराने पेपर हैं, सब कुछ दिया हुआ सभी भाषाओं में। लेकिन जो नई चीज है वो ये डेली न्यूज है और एक्सप्लोर टेस्ट सीरीज, आप अपनी जो टेस्ट सीरीज है उसको ढूंढ सकते हैं। और यहाँ पर डेली करंट अफेयर मैं आपको इसको जो है खोल करके दिखाता हूँ। यहाँ से आप लोगों को डेली का ये देखिए 31 तारीख का ये पूरा का पूरा जो करंट अफेयर है 30 तारीख का दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए 28, 29 का, 27 का। और इसको अगर आप लोग हम लोग क्लिक करते हैं 31 तारीख को तो देखिए इस तरीके से आपको करंट अफेयर ये देखिए ये, ये देखिए ये पूरा का जो पूरा टेस्ट है करंट अफेयर है 31 तारीख को जो जो चीजें हैं सब कुछ यहाँ पर दे दी गई हैं, अपडेट कर दी गई हैं और रोज अपडेट किया जाएगा और ये पूरी तरीके से निःशुल्क रहेगा। और डेली करंट अफेयर यहाँ पर है और यहाँ पर लिखा है डेली न्यूज। अगर आपको सामान्य न्यूज देखनी है तो यहाँ से आप लोग सामान्य न्यूज आपको पूरी दिन भर की पूरी जो घटनाएं हैं वो भी आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएंगी, इस वेबसाइट के माध्यम से मिल जाएंगी। तो कुल मिलाकर के सब कुछ आपको इस वेबसाइट पर मिलेगा, टेस्ट सीरीज, पुराने paper, daily current affair, daily news. और इसको आप लोग याद रखिएगा कि ये जो डेली न्यूज है और डेली करंट अफेयर है पीडीएफ फॉर्म में, ये पूरा का पूरा हमेशा के लिए सभी छात्रों के लिए निःशुल्क रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। सबसे पहली सूचना है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने आंसर की जारी कर दी है। ये देखिए लिखा हुआ है पीईटी की उत्तर कुंजी जारी, 7 तक कर सकते हैं आपत्ति। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 24 अगस्त को संपन्न प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी की उत्तर कुंजी जारी कर दी है। अभ्यर्थी इस पर 7 सितंबर तक ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। परीक्षा नियंत्रक दिनेश ने कहा कि आपत्ति के लिए आयोग की वेबसाइट पर ऑब्जेक्शन रेज संबंधी लिंक पर रोल नंबर व जन्मतिथि भर करके लॉगिन करना होगा। और यहां पर आप जैसे ही लॉगिन करेंगे वैसे आप जितने भी विद्यार्थी कल परेशान हो रहे थे मास्टर आंसर की को लेकर के आखिरकार हम कैसे प्रश्नों को का जो उत्तर है वो मिलाएं, इसलिए विद्यार्थी अगर ऑब्जेक्शन वाले लिंक पर जाएंगे और अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह है जो भी डालेंगे, उसके बाद में विद्यार्थियों का जो पर्सनल जो उत्तर कुंजी है, जो उनकी उत्तर कुंजी है वो जारी हो जाएगी और वहां से भी विद्यार्थी मिला सकते हैं। और कल देर रात तक विद्यार्थी इसमें परेशान रहे, हालांकि बहुत सारे विद्यार्थियों ने मिलाया और उसके बाद में विद्यार्थियों ने बताया कि दोनों शिफ्टों में कम से कम तीन से चार क्वेश्चन प्रथम शिफ्ट में और जो सेकेंड शिफ्ट है उसमें भी दो तीन जो क्वेश्चन उनको लेकर के आपत्ति है और ये जो आपत्तियां हैं वो अभी और बढ़ेंगी। आज दोपहर में मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि किन किन प्रश्नों पर आपत्ति विद्यार्थी दर्ज करवा रहे हैं, नहीं तो ये जो वीडियो है बहुत लंबा हो जाएगा। अगली सूचना है डीएलएड की। डीएलएड से विद्यार्थियों का मोह भंग हो गया है जब से बीएड को मान्यता मिल गई है प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। और यहाँ पर लिखा है कि इस साल भी आए कम आवेदन। असल में डीएलएड के लिए कुल दो लाख बयालीस हजार दो सौ सीटें हैं, लेकिन जो विद्यार्थियों ने आवेदन किया है वो है यहाँ पर एक लाख पंचानवे हजार तीन सौ तैंतालीस। अगर पहली बात तो जितने विद्यार्थियों ने आवेदन किया है उतने विद्यार्थी एडमिशन नहीं लेंगे, क्योंकि कुछ विद्यार्थी सरकारी कॉलेज की वजह से आवेदन करते हैं और कुछ अपने पास के विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर तो दूर का, बहुत दूर का विद्यालय मिल रहा है तो वो एडमिशन ही नहीं लेंगे। तो कुल मिलाकर के अगर सभी एडमिशन ले भी लेते हैं तब भी लगभग छियालीस हजार आठ सौ संतावन जो सीटें हैं वो रिक्त रह जाएंगी। और यह आलम तब है जब पिछले दो साल बाद प्रवेश हो रहा है, क्योंकि पिछली बार जो कोरोना संक्रमण की वजह से आवेदन ही नहीं मांगे गए थे, सत्र ही पूरा शून्य कर दिया गया था। और यहाँ पर जानकारी निकल करके आ रही है कि चूंकि आवेदन कम आए हैं इसलिए एक बार फिर से जो आवेदन की जो डेट है वो बढ़ाई जा सकती है। हालांकि एक बार पहले भी आवेदन की जो डेट है वो बढ़ाई बढ़ाई जा चुकी है, पहले दस अगस्त थी और अब इकतीस तारीख कर दी गई है। या इसके बारे में अन्य समाचार पत्रों के माध्यम से भी बहुत सारी जानकारियां दी गई हैं। अगली सूचना है कॉलेज आवंटन के लिए चयनितों का आज से सत्य सत्याग्रह। विद्यार्थी परेशान हो चुके हैं चयन बोर्ड की कार्यप्रणाली को लेकर के। उत्तर प्रदेश में अगर सबसे कोई सुस्त चयन बोर्ड है तो वो है इस समय माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड। और इन विद्यार्थियों का रिजल्ट भी आ चुका है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है और ये सभी जितने विद्यार्थी हैं ये सभी चयनित विद्यार्थी हैं और इनको ना तो विद्यालय बताया जा रहा है ना ही पैनल जिलों में भेजा जा रहा है। ये विद्यार्थी आज चयन बोर्ड में जाकर के धरना प्रदर्शन करेंगे। और यहाँ पर लिखा कि वर्ष 2016 की प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक भर्ती उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड अब तक पूरी नहीं कर, कर पाया है। कला और सामाजिक विज्ञान विषय के चयन अभ्यर्थी अभी नियुक्ति पाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ कि इन विद्यार्थियों ने मांग की है कि चयनितों को जल्द से जल्द कॉलेज आवंटित किया जाए और जिलों में पैनल भेजा जाए। इसके साथ ही चेतावनी भी दी है कि कॉलेज आवंटित न किए जाने पर सभी चयनित विद्यार्थी एक सितंबर से चयन बोर्ड कार्यालय के बाहर सत्याग्रह शुरू करेंगे, जो कॉलेज आवंटन के बाद में ही खत्म किया जाएगा और किसी भी अधिकारी और कर्मचारी से मौखिक वार्ता नहीं होगी। तो वहीं पर उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में बालसन चौराहे पर युवा मंच का एक बड़ा प्रदर्शन बालसन चौराहे पर होने जा रहा है। सभी लंबित भर्तियों को पूरा करने के लिए सभी रिक्त पदों, चाहे वो माध्यमिक के हों, प्राथमिक के हों या एलटी के हों, सभी पदों को भरने के लिए पीईटी में एक समान कट ऑफ के लिए इन सब मांगों को लेकर के बालसन चौराहे पर एक धरना प्रदर्शन आज होगा। लगभग 11 बजे सभी विद्यार्थी यहाँ पर पहुंच रहे हैं और इस आंदोलन में जो संविदा की जो नीति है उसका भी विरोध किया गया है। ये जारी किया गया युवा मंच की तरफ से संस्कृत शिक्षण संस्थाओं में संविदा शिक्षा की शुरुआत हो चुकी है, इसका चौतरफा विरोध होना चाहिए, अन्यथा इसी तरीके से अन्य शिक्षण संस्थाओं में भी संविदा पर भर्ती होगी। एक सितंबर बालसन पर हो रहे रोजगार आंदोलन में शामिल। इस आंदोलन की जो भी अपडेट्स होगी मैं आपको पूरी अपडेट्स आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी और पूरी तरीके से अहिंसक रूप में ये गांधीवादी विचारधारा के अंतर्गत ये जो आज का जो प्रदर्शन है वो होगा। इसमें घबराने की किसी को कोई आवश्यकता नहीं है। फिर से बता दूं कि वीडियो को पूरा देखा करें और इसकी बिल्कुल भी ना किया करें। लिखा हुआ भर्ती की चौथी सूची के लिए प्रदर्शन उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की बात हो रही है। विद्यार्थियों का कहना कि अभी भी एक हजार जो सीटें हैं वो रिक्त हैं, विद्यार्थियों ने एडमिशन नहीं लिया है, उन सीटों की एक फिर से वेटिंग लिस्ट निकाली जाए और इनको जल्द से जल्द भरा जाए। लिखा है अभ्यर्थियों ने सचिव प्रताप सिंह बघेल को कल ज्ञापन दिया है और अमित कुमार, रविंद्र पंकज, आलोक पांडे, कप्तान सिंह का कहना है कि जब तक चौथी सूची जारी नहीं होती है वे इसके लिए आंदोलन करते रहेंगे। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि लगभग एक हजार जो सीटें हैं वो रिक्त हैं। ये देखिए लिखा हुआ है कि ये देखिए एक हजार पद इसमें रिक्त हैं। बात कर लेते हैं थोड़ी सी पैरा ओलंपिक की। भारत ने रिकॉर्ड पदक जीते हैं और भारत ने अब तक दहाई का जो आंकड़ा वो पार कर लिया है, जिसमें से दो गोल्ड, पांच रजत, तीन कांस्य और कुल मिलाकर के दस पदक भारत अब तक जीत चुका है। अगली सूचना है TGT 2021 कोर्ट अपडेट की। इसके बारे में हालांकि मैंने कल रात में देर रात में वीडियो बनाया था और इस केस की जो कल सुनवाई हो गई है, भ्रष्टाचार को लेकर के विद्यार्थियों ने इसको केस किया है और लखनऊ खंडपीठ में ये सुनवाई चल रही है। कल कोर्ट नंबर 18 में इसकी सुनवाई हुई है और यहाँ पर ये देख सकते हैं नंबर लिखा हुआ है अठारह हजार नौ सौ उनचास। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को लेकर के कल बहस हुई और चयन बोर्ड का ये साफ साफ कहना था कि हमने कोई अनियमितता नहीं की है, भर्ती पूरी तरीके से हुई है, शुचिता के पूरी शुचिता बरती गई है। और कोर्ट ने कहा कि यही जब शुचिता वाली जो आप बात कर रहे हैं इसके बारे में एक एफिडेविट जमा करिए और, और अगर शुचितापूर्ण भर्ती हुई है तो ये बताएं कि जो वहाँ के अधिकारी हैं यानी कि डी I O S इत्यादि हैं उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों की गई है। चयन बोर्ड कोई खास संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया जब ये बात हुई कि इतने सारे विद्यार्थियों ने आखिरकार परीक्षा इकट्ठा क्यों छोड़ दी है। लगभग साढ़े छह सौ विद्यार्थियों ने अंबेडकर नगर में परीक्षा छोड़ दी है, तो ऐसा क्या कारण था और आपने वहां के जो कर्मचारी प्रशासन ने उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों की है अगर कोई अनियमितता नहीं हुई है। तो इसको लेकर के चयन बोर्ड को कुछ समझ में नहीं आया। उसने सीधे सीधे दो हफ्ते का समय मांग लिया और उन्होंने कहा ठीक है हम इसका जो है वो जवाब दे देंगे। तो दो हफ्ते का फिलहाल यहाँ पर देखिए लिखा है कि respondent number three six is granted two weeks, तो दो हफ्ते का समय मांगा और दो हफ्ते के अंदर इनको जो है एक तो एफिडेविट देना है री एग्जाम को लेकर के। उस परीक्षा केंद्र की बात हो रही है अंबेडकर नगर की।
और अभी फिलहाल कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। अगली जो डेट है वो चौदह तारीख की लगा दी गई है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लिस्ट दिस केस ऑन, ये देखिए लिखा है चौदह सितंबर। तो चौदह सितंबर के पहले पहले इन ये लोग एफिडेविट लगाएंगे और बताएंगे कि जो भर्ती में जो इन अधिकारियों के खिलाफ जो कार्रवाई है वो क्यों की गई है, अनियमितता अगर नहीं हुई है तो उसके क्या क्या इंतजाम किए गए थे। इन सब चीज़ों को लेकर के फिलहाल बहस अभी चल रही है। और यहाँ पर एक चीज़ और है कि जो चयन बोर्ड के जो चेयरमैन है, ये देखिए लिखा हुआ chairman of Uttar Pradesh secondary education service selection board shall remain present in person on the next date on listing. तो चेयरमैन को भी तलब कर लिया है हाई कोर्ट ने। तो अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पाठ्यक्रम के फेर में एपीएस के नए पदों पर भर्ती अटकी। असल में एपीएस के 250 पदों का जो अधियाचन है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पहुंच चुका है, लेकिन परीक्षा प्रणाली में पाठ्यक्रम में बदलाव किया जा रहा है और उसकी वजह से जो है इस भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो पा रहा है। लिखा हुआ एपीएस 2013 निरस्त होने से ओवर एज हो रहे अभ्यर्थियों के भविष्य पर संकट, शासन स्तर पर एक साल से फंसा हुआ पाठ्यक्रम संशोधन का प्रस्ताव। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपर निजी सचिव एपीएस भर्ती 2013 की परीक्षा निरस्त कर चुका है और नए पदों का अधियाचन मिलने के बावजूद विज्ञापन फंसा हुआ है। ऐसे में आठ साल में नौकरी के इंतजार में ओवर एज अभ्यर्थियों की संख्या लगातार बढ़ती चली जा रही है। आयोग ने नई भर्ती परीक्षा के पाठ्यक्रम में संशोधन का प्रस्ताव शासन को भेज दिया है, जो साल भर से वहीं पर अटका हुआ है। तो जो बदलाव किया जा रहा है उस पर अभी तक अनुमति नहीं मिली है, इसकी वजह से जो नई भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी नहीं हो रहा है। नीचे लिखा है कि दो दशकों में आयोग ने एपीएस भर्ती के लिए दो विज्ञापन जारी किए हैं। पहला विज्ञापन 2010 में और दूसरा विज्ञापन 13 में। 13 वाला निरस्त कर दिया गया, 2010 की जांच चल रही है, वो भी निरस्त होने वाला है। विज्ञापन की शर्तों का उल्लंघन करके परीक्षा आयोजित कराए जाने के कारण एपीएस 2010 के मामले में सीबीआई ने एफआईआर दर्ज कर ली है। हालांकि इस भर्ती के तहत एपीएस के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति मिल चुकी है और वहीं एपीएस 13 के तहत दो चरणों की परीक्षा आयोग खुद निरस्त कर चुका है। और तो ये जो एपीएस का जो पद होता है वो काफ़ी अच्छा पद होता है, अपर निजी सचिव होता है और सबसे ज़्यादा मारामारी इसी के लिए होती है। और इस भर्ती में हमेशा से भ्रष्टाचार की जो है वो शिकायतें आती रही हैं। इस भर्ती के बारे में अधिकारियों ने कहा है कि भर्ती परीक्षा के पाठ्यक्रम में संशोधन का प्रस्ताव शासन को भेज दिया गया। पाठ्यक्रम की मंजूरी जैसे ही मिल जाती है वैसे ही इसका जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा। चयन बोर्ड नई भर्ती निकालने की तैयारी कर रहा है प्रधानाचार्य की, और वहीं पर जो पुरानी भर्ती है वो अभी भी यहाँ लटकी हुई है। लिखा है आठ साल में साक्षात्कार की तारीख तय नहीं हो पाई है। प्रधानाचार्य भर्ती एडेड कॉलेजों की प्रधानाचार्य भर्ती 2013 का मामला। हाईकोर्ट ने मई अंत तक इंटरव्यू कराने के लिए कहा था। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य भर्ती 2013 कब पूरी होगी किसी को भी पता नहीं है। बहुत सारे विद्यार्थी रिटायर भी हो चुके हैं, उनकी एज निकल चुकी है। आवेदन लेने के तकरीबन आठ साल बाद भी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड साक्षात्कार की जो तारीख है वो घोषित नहीं कर सक कर सका है। और ये स्थिति तब है जबकि हाईकोर्ट ने मई 2021 तक साक्षात्कार की प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए थे। चयन बोर्ड की सुस्त चाल से दुखी अभ्यर्थी डॉक्टर दिलीप अवस्थी और एक अन्य ने हाईकोर्ट में पिछले दिनों याचिका भी दायर कर दी है। 26 अगस्त को सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने चयन बोर्ड से जवाब तलब किया है। मामले की जो सुनवाई अब 7 तारीख को होनी है। यहाँ पर लिखा अक्टूबर के पहले साक्षात्कार वैसे भी नहीं होगा। 2011 की भर्ती भी अभी तक चयन बोर्ड ने पूरी नहीं की है। चयन बोर्ड 2011 प्रधानाचार्य भर्ती 10 साल में पूरी नहीं कर सका है। सात यहाँ पर लिखा हुआ है सात मंडल की चयन प्रक्रिया फंसी हुई है, मेरठ, मुरादाबाद, चित्रकूट, बस्ती, गोरखपुर, फैजाबाद। तो ये हाल है चयन बोर्ड का। तो आखिरकार ये जो भर्तियां हैं वो इतना लेट क्यों होती हैं, जबकि समाचार पत्रों के माध्यम से जाते हैं जानकारी दी गई है कि बहुत सारा जो रुपया वो सरकार चयन बोर्ड पर खर्च करती है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा है कि तीन साल के अंदर अंदर तेरह करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च कर चुका है चयन बोर्ड और दस हजार छह सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों का ही चयन कर सका है। समाचार पत्रों के माध्यम से यहाँ पर पूरा डाटा दिया गया है कि चयन बोर्ड का जो प्रति माह का जो खर्च है वो लगभग एक लाख रुपए है। ये देखिए लिखा हुआ है कि एक लाख रुपए, एक लाख नहीं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि चालीस लाख रुपए टेलीफोन, कंप्यूटर आदि मिलाकर के प्रति माह चालीस लाख रुपए खर्च करता है। और आप लोगों ने सुना होगा कि जो वेबसाइट के लिए उन्होंने जो पैसा दिया था लगभग डेढ़ से दो करोड़ रुपए उसमें भी खर्च किए थे। कुल मिलाकर के अड़तीस महीने में तेरह करोड़ जो है खर्च होता है। एक बेरोजगार को नौकरी देने में चयन बोर्ड के माध्यम से बारह हजार रुपए से अधिक खर्च करने पड़े। आज से खुल जाएंगे कक्षा एक से पाँच तक के स्कूल, कोविड नियमों का सख्ती से होगा पालन। कोरोना की दूसरी लहर के बाद प्रदेश में पहली से पांचवीं तक के स्कूलों में एक सितंबर से कक्षाओं का संचालन शुरू होगा। प्रदेश सरकार ने स्कूलों में बच्चों को कोरोना से बचाने के लिए कोविड प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए। वहीं पर एक चीज़ है यहाँ पर जिसमें बदलाव किया गया है कि अब बच्चों को मिलेंगे ग्यारह सौ रुपये, अब सामान नहीं दिया जाएगा, पैसे दिए जाएंगे। बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में अध्ययनरत विद्यार्थियों को इस वर्ष जूते, मोजे, स्कूल बैग, स्कूल यूनिफॉर्म और स्वेटर की नकद राशि का भुगतान किया जाएगा। हर विद्यार्थी के अभिभावक के खाते में करीब ग्यारह सौ रुपये ट्रांसफर किए जाएंगे, तो सीधे सीधे विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा। इसमें जो बीच में क्वालिटी इत्यादि की जो बात आती थी, भ्रष्टाचार की जो बात आती थी, वो समाप्त होगी। वहीं पर बच्चों का जो कोरोना टीका है वो अक्टूबर के अंत तक आ जाएगा, इसको लेकर के भी जानकारी दी गई। वहीं पर सैकड़ों अभ्यर्थियों को हाईकोर्ट से झटका लगा है। एसआई एएसआई जो भर्ती हुई थी जिसमें ओ लेवल मांगा गया था, उसकी यहाँ पर बात हो रही है और कोर्ट ने कह दिया अगर ओ लेवल मांगा गया है तो फिर नो जो नाइलेट वाला जो ओ लेवल होता है वही मान्य होगा। हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने एसआई और एएसआई के 609 पदों पर भर्ती के मामले में कहा कि इस परीक्षा में वही अभ्यर्थी बैठने के योग्य थे जिनके पास डोएक या नाइलेट का ओ लेवल सर्टिफिकेट था।
इसके साथ ही कोर्ट ने बीटेक, बीएससी, कंप्यूटर साइंस और बीसीए करने वाले अभ्यर्थियों को भी मौका देने का एकल पीठ का जो आदेश है वो अब खारिज कर दिया गया है। न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी, न्यायमूर्ति दिनेश सिंह की खंडपीठ ने राज्य सरकार की ओर से दाखिल विशेष अपीलों पर एक साथ सुनवाई करते हुए यह आदेश पारित किया। 26 मार्च 2021 को एकल पीठ ने एसआई एएसआई के 609 पदों पर भर्ती के मामले में 26 दिसंबर 2016 के बाबत सैकड़ों अभ्यर्थियों की याचिकाओं पर आदेश दिया था कि याचीगण ने जो कोर्स किए हैं ओ लेवल उन कोर्सेज का भाग है। तो जो समकक्ष के जो कोर्सेज थे उनको मान्यता दे, दे दी गई थी, लेकिन डबल बेंच ने उसे फिलहाल खारिज कर दिया गया है और केवल ओ लेवल के जो विद्यार्थी हैं उनको ही मान्य किया है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो याचीगण थे BTech, BSc, computer science, BCA की जो डिग्री ले चुके थे उन विद्यार्थियों को झटका लगा है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।